Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों पचास एमसीक्यू क्वेश्चंस आज के सेशन में कंप्लीट प्रैक्टिस कराया जा रहा है। सभी क्वेश्चंस आज के सेशन में स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, उसकी शब्दावलियों से एंड अदर चीज़ों से एंड हेल्थ एजुकेशन से। तो दोस्तों एक एक क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा, धैर्य बना के देखिए। एंड दोस्तों फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी प्रकार के वीडियोज अवेलेबल हैं। मैंने थ्योरी सेशन डिटेल में थी चैप्टर वाइज पढ़ाया हुआ है and chapter wise M C Q practice भी कराया हुआ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का प्रैक्टिस एंड उन्यासी अस्सी वीडियोज का मैंने इंग्लिश हिंदी में प्रैक्टिस कराया हुआ है B P S C T R E two में। एंड यह दो हज़ार चौबीस के सेशन का साठवां वीडियो है। तो दोस्तों डेली बेसिस आप मेरे साथ बने रहिए। चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। जैसा कि आपका जो स्टेट का एग्जाम है अठारह को है, एक दिन बाद, एक दो दिन बाद अठारह से स्टार्ट है। तो दोस्तों ऐसे ही आपका जो आपका B P S C T R E three का एग्जाम है वो दस ग्यारह बारह जून को है। उसके बाद टी आर ई फोर भी होगा। तो लगातार एग्जाम्स होते रहेंगे, आप प्रैक्टिस करते रहिए, तैयारी करते रहिए, जरूर आपको एक सीट मिलेगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, टक शब्द का संबंध किस खेल से है? तो इसका संबंध है, टक शब्द का संबंध डाइविंग से है। किससे है? डाइविंग से। जो है एक टक डाइविंग की एक क्या है, टेक्निक है। नेक्स्ट दोस्तों, ईगल का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों ईगल का संबंध जो है वो गोल्फ से है। किससे है? गोल्फ से। नेक्स्ट है, ले ऑफ शॉट का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों ले ऑफ शॉट का संबंध जो है वो बास्केटबॉल से है। किससे है? बास्केटबॉल से। ले ऑफ शॉट जो है बास्केटबॉल से है, जो ढाई कदम पर जंप लेकर बास्केट करने को कहा जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोल शूटिंग का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों गोल शूटिंग का संबंध है हैंडबॉल से। नेक्स्ट है, एंटी का संबंध किस खेल से है? तो आप सबको पता है एंटी का संबंध जो है वो कबड्डी से है। नेक्स्ट है, स्पाइक शब्द का संबंध स्पाइक शब्द का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों स्पाइक शब्द का संबंध जो है वॉलीबॉल से है।
नेक्स्ट है सीजर्स टेक्निक का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों scissors, western roll, straddle roll and Fosbury flop, ये चारों टेक्निक जो है हाई जंप के हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा technique of high jump, technique of high jump, option number ग। जिसमें से फॉस्बरी फ्लॉप जो है वो आधुनिक टेक्निक है, वर्तमान में यही ज़्यादा Fosbury flop technique high jump में प्रयोग किया जाता है, जिसका पहला प्रदर्शन उन्नीस सौ अड़सठ के ओलंपिक मैक्सिको सिटी में हुआ था। इसकी खोज डिक फॉस्बरी ने किया था। नेक्स्ट दोस्तों, बिशप का संबंध किस खेल से है? दोस्तों बिशप शब्द जो है वह चेस यानी कि शतरंज के से रिलेटेड है। बिशप ऊंट को कहा जाता है, प्यान हाथी को, रुक हाथी को कहा जाता है, प्यान प्यादा को एंड नाइट घोड़ा को बोला जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, स्पेड का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों इसका भी संबंध जो है वह चेस से है। ठीक है, यहाँ पे ताश के पत्तों के खेल से यानी कि ब्रिज और काला पान स्पेड, लाल पान हार्ट, ईट डायमंड और चीडी क्लब को दर्शाता है। नेक्स्ट है क्यूरेटर शब्द का संबंध किस खेल से है? तो क्यूरेटर शब्द का संबंध क्रिकेट से है। क्रिकेट खेल का विकेट बनाने वाले विशेषज्ञ को क्यूरेटर कहा जाता है। नेक्स्ट है आर्बिटर का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों आर्बिटर का संबंध जो है चेस यानी शतरंज से है, क्योंकि शतरंज खेल के निर्णायक को आर्बिटर कहा जाता है। नेक्स्ट है मार्शल का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों मार्शल का संबंध जो है ट्रैक एंड फील्ड इवेंट से है। ट्रैक एंड फील्ड खेल में ट्रैक का अनुशासन बनाए रखने वाली अधिकारी को मार्शल कहते हैं।
नेक्स्ट है, इप्पोन का संबंध किस खेल से है? तो आप सबको पता है जूडो के पॉइंट इप्पोन वजारी और एक होता है जिसको मैं दूसरे वीडियो में जूडो वाले वीडियो में बताई हूँ। नेक्स्ट दोस्तों, रेड कॉर्नर का संबंध किस खेल से है? तो आप देखे होंगे बॉक्सिंग में red corner and blue corner होता है, यानी लाल और नीला कॉर्नर होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर बॉक्सिंग हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, लेट शब्द का संबंध किस खेल से है? तो लेट शब्द बैडमिंटन में भी यूज होता है, table tennis and squash and tennis, इन सभी में उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जिसमें लेट शब्द का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, हैट का संबंध किस खेल से है? दोस्तों यहाँ पे हैट का संबंध है शूटिंग से। किससे? शूटिंग यानी कि निशानेबाजी से। शूटिंग यानी कि निशानेबाजी से। शूटिंग में हैट ह से हो जाएगा होल्डिंग, ए से एमिंग एंड टी से टाइग्री टाइगरिंग। नेक्स्ट है, साबरी का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों तलवारबाजी यानी फेंसिंग से इसका रिलेशन है। ठीक है, फेंसिंग से संबंधित है। फेंसिंग तलवारबाजी में तीन प्रकार के तलवार होते हैं, फायर, साबरे एंड एपी। तीन प्रकार के तलवार होते हैं, fire, sabre and epee. Fencing के मैदान को दोस्तों स्ट्रीप यानी पिस्टे कहा जाता है। फेंसिंग एंड तलवारबाजी के लिए लंबाई चौड़ाई चौदह गुणे दो मीटर होती है। फेंसिंग के मैदान को स्ट्रीप या पिस्टे कहा जाता है, जिसके बीचों बीच चार मीटर की दूरी पर दो निशान लगाए जाते हैं, जहां पर जो स्पर्धा शुरू करने के लिए दोनों खिलाड़ी खड़े होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुजकशी किस खेल का राष्ट्रीय खेल है? तो दोस्तों बुजकशी जो है अफगानिस्तान का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट है, कीकर शब्द का संबंध किस खेल से है? दोस्तों इसका संबंध है हॉकी से, यानी हॉकी का गोलकीपर जो जूते पहनता है उसे कीकर कहते हैं।
नेक्स्ट दोस्तों, ए सी एल का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों ए सी एल का पूरा नाम है anterior cruciate ligament. Anterior cruciate ligament यानी कि जो एंटीरियर क्रूशियल लिगामेंट होता है L C A C L, ये घुटने में पटेला अस्थि के पीछे होता है। इसमें चोट लगना ए सी एल इंजरी कहलाता है। यह चोट फुटबॉल के खिलाड़ी को सबसे ज्यादा लगती है। एंटीरियर क्रूशियल लिगामेंट चोट जो है ए सी एल इंजरी जो है सबसे ज्यादा फुटबॉल खिलाड़ी को लगती है। नेक्स्ट है, भोजन में पोषक तत्वों की कमी क्या कहलाती है? तो भोजन में पोषक तत्वों की कमी को मैलन्यूट्रिशन कहा जाता है, मैलन्यूट्रिशन कहा जाता है। नेक्स्ट है, भोजन में मिलावट क्या कहलाता है? तो दोस्तों भोजन में मिलावट जो है एडल्ट्रेशन ऑफ फूड बोला जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्न में से असंक्रामक दो असंक्रामक रोग यहाँ पे कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे small pox, chicken pox, flu, covid nineteen, asthma, malaria, ये सभी संक्रामक रोग हैं जो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से एक व्यक्ति के द्वारा, एक प्राणी के द्वारा दूसरे प्राणी में फैलते हैं। तो यहाँ पे जो ब्लड प्रेशर है एंड डायबिटीज है, यह असंक्रामक रोग है, संक्रामक रोग नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों, बी एम आई का फार्मूला क्या है? बी एम आई यानी बॉडी मास इंडेक्स, जो हमारे शरीर के लंबाई के हिसाब से हमारा वजन है या नहीं इसको मापता है, यानी शरीर के वसा को मापता है, मोटापे को मापता है। तो जैसे मोटापा को मापने के लिए, वसा को मापने के लिए body skin fold caliper and B M I and hydrostatic dome आदि का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे बी एम आई ज्ञात करने का सूत्र होता है weight in K G upon height in metre square. ठीक है, वेट इन जो आपका भार है वो किलोग्राम में एंड जो आपका हाइट है वो मीटर में, और उसका स्क्वायर करके आप ज्ञात करेंगे तो आपका जो बी एम आई है वो ज्ञात होगा। अगर अठारह से नीचे आता है आपका बी एम आई तब माना जाएगा कि आप अंडर वेट है, यानी आपका वेट कम है, आप कमजोरी सताएगी, आपकी digestive problem, weakness, stress, anxiety, multiple problem आपको झेलना पड़ेगा। और उन्नीस से लेकर बाईस दशमलव नौ या तेईस तक आपका जो नॉर्मल यानी ऑल गुड होता है, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और उससे ज़्यादा है तो आपको ओवरवेट धीरे धीरे होने लगेंगे, और जब तीस से ओवर हो जाएगा तो आप ओबेसिटी यानी मोटापा के शिकार हो जाएंगे।
नेक्स्ट है, एक ग्राम प्रोटीन शरीर को कितनी ऊर्जा प्रदान करता है? तो एक ग्राम प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट दोनों चार पॉइंट एक कैलोरी ऊर्जा प्रदान करता है एंड जो वसा यानी फैट होता है वो नौ पॉइंट एक कैलोरी ऊर्जा प्रदान करता है। नेक्स्ट है, किस पोषक तत्व में नाइट्रोजन पाया जाता है? तो आपको पता है कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन वसा तीनों में से सिमिलर होता है। कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन से के निश्चित मात्रा से बना होता है carbon dioxide, and carbon hydrogen oxygen के अनिश्चित मात्रा से बना होता है वसा, एंड जो प्रोटीन होता है उसमें कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ साथ नाइट्रोजन भी पाया जाता है। तो प्रोटीन ऐसा है जिसमें नाइट्रोजन पाया जाता है। नेक्स्ट है, हाई ब्लड प्रेशर को और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों हाई ब्लड प्रेशर ज़्यादा चीज रहेगा कभी भी एनाटॉमी फिजियोलॉजी में उसको हाइपर शब्द से इंडिकेट किया जाएगा, याद रखिएगा। तो ब्लड प्रेशर को किस नाम से, blood pressure high blood pressure को किस नाम से जाना जाता है? तो हाइपरटेंशन के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? हाइपरटेंशन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि अठारह दशमलव पाँच से नीचे बी एम आई क्या कहलाता है? तो दोस्तों अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि यदि आपका जो बी एम आई कैलकुलेट करने के बाद अठारह दशमलव पाँच सोलह या अठारह दशमलव पाँच के बीच में है या अठारह दशमलव पाँच के नीचे है तो आप अंडर वेट में आएंगे, यानी आपको आपका वेट जो है सही नहीं है, आप कमज़ोर हैं, यानी आपको digestive problem, weakness, stress, anxiety, muscles breakdown etcetera problem face करना पड़ सकता है। और उन्नीस सौ बाईस दशमलव नौ तक आपका नॉर्मल रहेगा, ऑल गुड रहेगा, यानी जो बाईस है वो वर्ल्ड का सबसे बेस्ट बी एम आई होता है। एंड बाईस दशमलव नौ तक आप नॉर्मल है, उससे ज़्यादा होगा तो ओवरवेट होना स्टार्ट हो जाएगा, और तीस से ज़्यादा जब आपका हो जाएगा तो उसे हम ओबेसिटी यानी कि मोटापा के ग्रस्त व्यक्ति बोल देंगे। तो यहाँ पे अठारह से दशमलव पाँच से नीचे बी एम आई को हम अंडर वेट कहेंगे, यानी कि आपका वेट कम है आपके हाइट के हिसाब से, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तत्व को एनर्जी न्यूट्रिशन कहते हैं? तो आपको पता हुआ है दोस्तों कि इंस्टेंट एनर्जी सोर्स आपका होता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। इंस्टेंट एनर्जी सोर्स होता है यानी तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है कार्बोहाइड्रेट। जैसे कि कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में बांटा गया है। ऊर्जा प्रदान करने वाले जिसमें कार्बोहाइड्रेट एंड वसा होता है, शरीर का निर्माण करने वाले, टूट फूट का मरम्मत करने वाले में प्रोटीन होता है, शरीर की रक्षा करने वाले विटामिन एंड मिनरल्स यानी खनिज लवण होते हैं।
नेक्स्ट है, किस तत्व का लघु नाम सी एच ओ है? सी एच ओ मतलब कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट का नाम है सी एच ओ। सी से हो गया कार्बन, एच से हाइड्रोजन, ओ से ऑक्सीजन, ठीक है, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन के निश्चित अनुपात से बना होता है। नेक्स्ट है, तीस से ऊपर बी एम आई क्या कहलाता है? अभी जस्ट बताई हूँ, अठारह से नीचे रहेगा अठारह दशमलव पाँच से तो अंडरवेट यानी कम आपका, आप कमजोर स्थिति में है। एंड आपका बाईस है, उन्नीस से बाईस दशमलव नौ के बीच या तेईस तक तो आप सही हैं आपका बी एम आई, और उससे ज़्यादा है तो ओवरवेट में आने लगे कि तीस से ऊपर हो गया तो ओबेसिटी यानी मोटापा के शिकार हो जाएंगे। यहाँ पे ओबेसिटी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दोस्तों, किस तत्व को बॉडी बिल्डर न्यूट्रिशन कहा जाता है? तो बॉडी बिल्डर बॉडी को निर्माण करने में आपको प्रोटीन काम आता है और एनर्जी देने का सबसे अच्छा सोर्स सोर्स होता है एंड कार्बोहाइड्रेट्स। तो यहाँ पे प्रोटीन आपका राइट आंसर होगा बॉडी बिल्डर न्यूट्रिएंट्स में। जो भी भारोत्तोलक वाले होते हैं एंड जो ज़्यादा स्ट्रेंथ वाले कार्य होते हैं, क्रिया होते हैं, खिलाड़ी होते हैं, वो ज़्यादा प्रोटीन्स का सेवन करेंगे। और जो मैराथन दौड़ हैं यानी इंड्योरेंस वाले हैं, ज़्यादा समय की क्रिया करने वाले हैं, तो वो कार्बोहाइड्रेट वहाँ पे एनर्जी ज़्यादा आवश्यकता होगी तो वहाँ पे कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा लेते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, आँख का कौन सा भाग दान दिया जाता है? तो दोस्तों आप सबको पता है आँख का जो कॉर्निया होता है वही दान किया जाता है, ठीक है, आँख का कॉर्निया को दान में दिया जाता है। नेक्स्ट है, प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है दोस्तों? तो प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर एंड मरास्मस रोग होता है। तो यहाँ पे मरास्मस आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेचक के विषाणु का यानी वायरस का क्या नाम है? तो चेचक को स्मॉल पॉक्स बोला जाता है, छोटी माता को चिकन पॉक्स। जो स्मॉल पॉक्स यानी चेचक होता है वो वेरियोला वायरस से फैलता है, ठीक है। एंड जो इस छोटी माता चिकन पॉक्स होता है वो वेरिसेला वायरस से होता है। दोनों को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, स्वास्थ्य के आयामों के नाम बताइए। दोस्तों स्वास्थ्य के मुख्य रूप से चार आयाम होते हैं। कितने? चार। फिजिकल यानी शारीरिक, सोशल यानी सामाजिक, मेंटल यानी मानसिक, स्पिरिचुअल यानी आध्यात्मिक, ठीक है। यानी कि शारीरिक, सामाजिक, मानसिक, स्पिरिचुअल यानी फिजिकल, सोशल, मेंटल, स्पिरिचुअल, ये चार प्रकार के आयाम होते हैं। तो उपरोक्त सभी आपके राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हड्डियों में कौन से दो खनिज लवण अधिक पाए जाते हैं? तो आप सबको पता है, बार बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, कैल्शियम एंड फास्फोरस जो है सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है, कैल्शियम एंड फास्फोरस।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन को रेटिनॉल कहा जाता है? तो दोस्तों किस विटामिन को रेटिनॉल कहा जाता है? कई बार एक क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसे आंसर आप दीजिए। किस विटामिन को कहा जाता है रेटिनॉल? तो रेटिनॉल किस विटामिन का वैज्ञानिक नाम है? तो मैंने आपको एक ट्रिक बताया हुआ था, रथ एक टॉफी, र से हो जाएगा विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए। थ से हो जाएगा थायमिन यानी विटामिन बी का रासायनिक नाम, ए से हो जाएगा एस्कॉर्बिक यानी कि विटामिन सी का रासायनिक नाम, क से हो जाएगा कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का रासायनिक नाम, एंड टॉफी टे से ट से टेकोफेरॉल यानी विटामिन ई का रासायनिक नाम, फी से फिलोक्विनोन यानी के का रासायनिक नाम होता है, और विटामिन एच को बायोटिन कहा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, बेरियाट्रिक सर्जरी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? दोस्तों बेरियाट्रिक सर्जरी ऐसा होता है जिसमें फैट लॉ फैट को कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो किस लिए प्रयोग किया जाता है? टू लूज फैट यानी फैट को कम करने के लिए बेरियाट्रिक सर्जरी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारतीय हॉकी टीम के विजय होने पर कौन सा झंडा फहराया गया था? ठीक है, यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा था दोस्तों। तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में हॉकी भारतीय हॉकी टीम के विजय होने पर कौन सा झंडा फहराया गया था? तो यहाँ पे दोस्तों ब्रिटिश इंडिया फ्लैग को फहराया गया था। नेक्स्ट है, पैंक्रियाज यानी अग्नाशय से कौन से तीन पाचक एंजाइम स्रावित होते हैं? तो दोस्तों हमारे अमाटा यानी अमाशय यानी पेट से पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज जठर रस से स्रावित होता है, और वहीं पे आपका नीचे होता है पैंक्रियाज, पैंक्रियाज से एमाइलेज, लाइपेज और ट्रिप्सिन एंजाइम स्रावित होता है। पैंक्रियाज से कौन सा होता है? Amylase, lipase and trypsin. तो आंसर नंबर ग यहाँ पे राइट हो जाएगा, amylase, lipase and trypsin. Amylase जो है कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। लाइपेज जो है वो वसा को पित्त रस के साथ मिलकर फैटी एसिड ग्लिसरॉल में बदलता है, और ट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन को पाचन करता है, जो आमाशय में पेप्सिन प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है, उसी को ट्रिप्सिन जो है पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है।
या अमीनो एसिड में। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट है, भारत किस ओलंपिक की फुटबॉल प्रतियोगिता में चौथे स्थान पर आया था? तो दोस्तों भारत किस ओलंपिक की फुटबॉल प्रतियोगिता में चौथे स्थान पर आया था? तो उन्नीस सौ छप्पन। ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया ओलंपिक में भारत चौथे स्थान पर आया था और सबसे पहले भाग लिया था भारत उन्नीस सौ अड़तालीस लंदन में, और दूसरा बार भाग लिया था उन्नीस सौ बावन में, तीसरा बार भाग लिया था उन्नीस सौ छप्पन में जिसमें चौथा स्थान प्राप्त किया, और चौथा बार भाग लिया उन्नीस सौ साठ में। उसके बाद अभी तक यह क्वालिफाई क्वार्टर फाइनल में नहीं कर पाया है। ठीक है, और उसके बाद उन्नीस सौ साठ के बाद आज तक ओलंपिक के लिए जो है फुटबॉल में क्वालिफाई नहीं कर पाया है भारतीय फुटबॉल। नेक्स्ट है, किस ओलंपिक में भारत की पुरुष बास्केटबॉल टीम ने ओलंपिक में प्रतिभाग किया? तो भारत ने ओलंपिक में बास्केटबॉल में प्रतिभाग किया उन्नीस सौ अस्सी मास्को ओलंपिक में। एंड यहाँ पे तीन चार क्वेश्चन पूछ सकता है कि बास्केटबॉल को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? पुरुषों को ओलंपिक को तो उन्नीस सौ छत्तीस बर्लिन ओलंपिक में, महिलाओं को उन्नीस सौ छिहत्तर मॉन्ट्रियल कनाडा में, एंड एशियाई खेलों में बास्केटबॉल को उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में पुरुषों को और उन्नीस सौ चौहत्तर तेहरान ईरान में महिलाओं को। एंड भारत ने बास्केटबॉल भारत की बास्केटबॉल टीम ने ओलंपिक में कब प्रतिभाग किया? तो उन्नीस सौ अस्सी मास्को में। नेक्स्ट है, L N C P E Gwalior की स्थापना किस समिति की संस्तुति पर के कारण हुआ था? तो यह उन्नीस सौ सत्तावन में ताराचंद कमेटी के सुझाव पर हुआ था। किसके सुझाव पर? ताराचंद कमेटी के सुझाव पर। ठीक है, ग्वालियर मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, मैराथन की दौड़ किसकी याद में कराई जाती है? तो दोस्तों प्राचीन एथेंस में स्पार्टा और एथेंस के बीच युद्ध हुआ था, उस सूचना को देने के लिए फेडिपिडिस ने तेजी से दौड़ा था बयालीस किलोमीटर के लगभग, और आने के बाद उसका मौत हो गया था। तो फिर फेडिपिडिस के याद में मैराथन दौड़ कराई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौ मीटर की दौड़ के लिए असेंबली लाइन स्टार्ट लाइन से कितने पीछे चिन्हित की जाती है? तो सौ मीटर की दौड़ के लिए जो असेंबली लाइन होती है वो स्टार्ट लाइन से कितने पीछे, यानी कि जो स्टार्ट लाइन है जो लोगों के बैठने का स्थान है तो तीन मीटर पीछे चिन्हित किया जाता है। कितने मीटर? तीन मीटर पीछे चिन्हित किया जाता है। ऑप्शन नंबर ग यहाँ पे राइट होगा।
नेक्स्ट है दोस्तों, भारत ने आधिकारिक रूप से किस ओलंपिक में प्रतिभाग किया? तो दोस्तों भारत ने सबसे पहले प्रतिभाग किया था उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस में, जो एंग्लो इंडियन नॉर्मन प्रिचार्ड ने भाग लिया था। ऐसा क्वेश्चन पूछेगा सबसे पहले कब भाग लिया था, तो उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस में। फिर अनआधिकारिक तौर पर सबसे पहले उन्नीस सौ बीस में, उसके बाद उन्नीस सौ चौबीस में भाग लिया। उसके बाद आधिकारिक तौर पर भारत ने ओलंपिक में भाग लिया उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में, जहां पे पहली बार हॉकी भी शामिल हुआ था और गोल्ड मेडल भारत ने जीता था हॉकी में। नेक्स्ट दोस्तों, पोंडरल इंडेक्स में किन दो अंगों का अनुपात देखा जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे वेस्ट एंड हिप का अनुपात देखा जाता है। जैसे कि आप देखेंगे कि जैसे बी एम आई ज्ञात करने का सूत्र होता है weight in K G upon height in metre square, वहीं पे आपका पोंडरल इंडेक्स ज्ञात करने का सूत्र होता है weight in K G upon height in metre का क्यू आपका होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, सौ मीटर का धावक किस कारण से तेजी से दौड़ता है? तो आपको पता है कि मसल्स फाइबर दो प्रकार के होते हैं, red muscle fibre and white muscle fibre. Red muscle fibre जो है स्लो ट्विस्ट, धीरे धीरे संकुचित होता है, जो एरोबिक कार्यों यानी कि सहनशीलता या अधिक समय तक कार्यों के लिए उपयोगी होती है, काम करती है। और जो जो रेड व्हाइट मसल फाइबर होता है फास्ट ट्विस्ट फाइबर होता है, जो जल्दी जल्दी संकुचित होता है, जो स्ट्रेंथ वाले या हाई इंटेंसिटी यानी तीव्रता वाले, कम समय में अधिक शक्ति से काम करने वाले कार्यों में व्हाइट मसल फाइबर काम करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, white muscle fibre are more than red muscle fibre. यानी कि जब सौ मीटर धावक काम करता है तो व्हाइट मसल फाइबर ज्यादा काम करता है रेड मसल फाइबर के अकॉर्डिंग, यानी क्योंकि मांसपेशी white muscle fibre red muscle fibre की तुलना में अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा भारतीय फुटबॉल क्लब नहीं है? तो यहाँ पे आपका डेम्पो कप क्लब है, मोहन बागान क्लब है, ईस्ट बंगाल क्लब है, बट आपका बाथम क्लब नहीं है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में पचास M C Q questions. I hope कि आपको सभी क्वेश्चंस डिटेल में समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए जिससे अन्य लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। और डेली बेसिस पे इसी तरह आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।